सो हाई अवरिवन दिस इस इजे मोनू सो फ्रेंस जैसे कि आप लोगों को पता है कि अभी उजेसी मॉप अग्राउंड के लिए आफलाइन पटना में कॉंसलिंग चर रहा है तो फ्रेंस आज जो सीट बचा है यानि कि आज तक का जितना भी कॉंसलिंग हुआ है उसके बाद कितना अभी भी कॉंकों से कॉलेज में कॉंकों से ब्रांच में कितना सीट अभी भी अभी अब लेवल है जिनका भी पान तारी के बाद जिनका भी कॉंसलिंग है तो आप एक देख लिजिए कि कौन से जो भी आपका च्वाइस होगा college and branches तो आप उस college के particular देख सकते हैं कि कौन से college में कितना seat है कौन सा branch में आपके category अनुसार तो फ्रेंट जो भी एस्टेट इस चैनल पर पहले वारा आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वेल एकोन गंटी प्रेस कर ले रहिएगा ताकि हर अपडेट आपको विहार UGSC से related मिलता रहता है तो फ्रेंट यहां पर देख सकते हैं कि UGSC 2022 मॉप अप कौनसलिंग वैकेंसी रिपोर्ट आप्टर कौनसलिंग हैंड ओन 5.11.22 जानी कि 5 नौमबर के बाद तो यहां पर देख सकते हैं बक्तियारपू इंजिनियरिंग कॉलेज में अभी सीविल में एक सीट बचा हुआ है जो कि अभी भी EWS के लिए और उसके बाद यहां पर मैं देखाना चाहता हूँ फ्रेंस कि जो भागलपू इंजिनियरिंग कॉलेज में लेना चाहते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा स्टुडेंट कराता है केंप्यूटर साइंस के लिए तो यहां पर देखा देता हूँ कि computer science भागलपूर में नहीं है यानि कि सब ब्रांच फूल हो गिया है computer science के लिए branches है जो कि इसमें एक भी seat नहीं है उसके बाद particular एक ब्रांच के लिए मैं बता देता हूँ सभी में और अपने according देख सकते हैं जैसे BPMCM अध्यपूरा में computer science में एक city है और यह कौन सा category है देख लेते हैं एक category आपका BC है तो जो भी student BC category से होंगे तो अभी लग रहा है कि UR से अभी category से मिल रहा है जब आपका category rank से मिलेगा reservation के according तो आप उसमें आपको मिलेगा जो भी आपका category होगा जाईएगा तो मिल जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपका top college है उसका मैं दिखा देता हूं जैसे कि इसमन मधुमानी सीवान यह सब college lower में आ जाते हैं यानि top 20 के बाद आते हैं जैसे कि यहाँ पर मैं कटिहार छप्रा के लिए मैं बताता हूं तो कटिहार engineering college में computer science में देख सकते हैं 6 सीटे यहाँ पर भी अब लेवल है और जो भी चाते हैं कि computer science ले या जो भी ब्रांच में एक particular ब्रांच के लिए भी मैं बता रहा हूं जैसे कि छप्रा engineering college में देख सकते हैं कि छप्रा में civil में बच्चा हुआ है जो कि 7 सीटे हैं लेकिन यहाँ पर computer science में नहीं है जैसे मोतिहारी में भी तो मोतिहारी में भी नहीं है और नलंदा नलंदा में भी नहीं है एरोनौर्टिकल इंजिनियरिंग में है सीविल इंजिनियरिंग में भी है चार सीटे हैं उसके बाद पुर्निया में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर है आपका जो भी स्ट्रेंट पुर्निया में लेना चाहते हैं यहाँ पर एक सीटे है ऐसी कटेगडी में उसके पाद सासा राम में भी है देख सकते हैं सासा राम में केंप्यूटर साइश में दो सीटे हैं उसके बाद सहर्षा सुपॉल में भी बचा हुआ हैं जो एंजिनियरिंग कॉलेज है उसमें 6050 सी अभी सीट बचा हुआ है तो जो भी एस्टेंट participate किये होंगे तो सभी को मिल जाएगा यह नहीं है कि मैरा इतना rank है तो नहीं मिल पाएगा जितना भी आपका rank है 6000 बहुत सीटे होती है और आधा समझे कि हुआ ही है आधा से भी कम हुआ है अभी एडवीशन तो आप लोग को सभी लोग को मिल जाएगा तो आप बेट कीजिएगा तो फ्रेंट से यदि इस पीडियाप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम ग्रूप में और बार्सप ग्रूप में जोइन रही है ताकि आपको इस पीडियाप को महाँ पर अप्लोड कर दूँगा तो आप देख सकते हैं तो चलते हैं थैंक यू सो मच फ्रेंट्स